हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने इस वीडियो में पढ़ेंगे इनवर्टिब्रेट के फाइलम Aschelminthes के General Features के बारे में। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Aschelminthes होते क्या हैं। सूडोसिलोमेट के लार्जेस्ट फाइलम होता है Aschelminthes। अब सूडोसिलोमेट क्या होती है उसको पढ़ने से पहले हम ये देख लें सिलोम क्या होती है। सिलोम यानी देह गुहा। जो देह गुहा होती है उस वो दोनों तरफ से अंदर और बाहर दोनों से मीजोडर्म से लाइन रहती है, उसे हम बोलते हैं देह गुहा, ट्रू देह गुहा। लेकिन यहाँ पे हम इसे सूडोसिलोमेट बोलते हैं। सूडोसिलोमेट क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जो बॉडी कैविटी होती है, ये बॉडी कैविटी दोनों तरफ से मेसोडर्म से लाइन नहीं रहती है, कवर आस्तरित नहीं रहती है। हमने ये पढ़ा कि तीन जनन स्तर होते हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और बीच में होता है मेसोडर्म। अगर बॉडी कैविटी दोनों तरफ से मेसोडर्म से लाइन होती है तो हम इसे बोलते हैं ट्रू सिलोम। और अग, क्योंकि Aschelminthes में ये दोनों तरफ से सिलोम से आस्तरित नहीं होती है, इसलिए इसे हम बोलते हैं सूडोसिलोम। आभासी देह गुहा या कूट देह गुहा भी कहते हैं। तो ये जो फाइलम होता है Aschelminthes, ये कूट देह गुहा ग्रुप का सबसे बड़ा फाइलम होता है। तो इसका जो स्पेशल कैरेक्टर होता है वो होता है कि ये इनमें जो सिलोम पाई जाती है वो सूडोसिलोम होती है। इसके पहले जो फाइलम था जिसे हमने कहा था प्लेटेहेलमिन्थेस, वो एसिलोमेट होते हैं, उनमें कोई देह गुहा नहीं पाई जाती है। तो इस वजह से ये लोअर जो फाइलम है प्लेटेहेलमिन्थेस उससे अलग होते हैं, और इसके बाद जो हायर फाइलम होता है एनिलिडा उससे भी ये अलग होते हैं, क्योंकि एनिलिड जो होते हैं वो सिलोमेट एनिमल होते हैं, यानी उनमें जो देह गुहा होती है वो दोनों तरफ से मेसोडर्म से लाइंड रहती है। तो ये जो फाइलम होता है ये लोअर जो प्लेटेहेलमिन्थेस से उससे थोड़ा सा अपर वर्जन होता है और हायर फाइलम एनिलिडा से लोअर होता है, और ये कहलाता है सूडोसिलोमेट ग्रुप होता है। दूसरा मेन कैरेक्टर इसका होता है बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, यानी द्विपार्श्व सममित होते हैं। द्विपार्श्व सममित क्या होती है कि अगर इन्हें एक एक्सिस से कट करते हैं तो दोनों मिरर इमेज बनती है, और ऐसा एक्सिस सिर्फ एक ही होता है एंटीरियर से लेकर पोस्टीरियर तक, क्योंकि यहाँ पे एंटीरियर एंड और पोस्टीरियर एंड बिल्कुल अलग-अलग दिखाई देते हैं।
ये ट्राइप्लोब्लास्टिक होते हैं, यानी तीन जनन स्तर इनमें पाए जाते हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। इसलिए ऐसे जंतुओं को हम बोलते हैं ट्राइप्लोब्लास्टिक या त्रिजनन स्तरीय होते हैं। इनकी बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, यानी अविखंडित होती है। इनमें कोई शरीर में खंड नहीं पाया जाता है। ये सब के सब राउंड वॉर्म्स होते हैं या थ्रेड वॉर्म्स बोलते हैं। राउंड वॉर्म्स क्यों कहते हैं इनको? क्योंकि जब हम इनका सेक्शन कट करते हैं और हम देखें तो ये का स्ट्रक्चर जो है वो राउंड दिखाई देता है, इसलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं? राउंड वॉर्म्स बोलते हैं। तो एक और इम्पॉर्टेंट जो करेक्टर होता है वो होता है इनमें organ system grade of organisation होता है। That means शरीर जो है वो अंग तंत्र कोटि संगठन के बराबर होता है। इसमें डाइजेस्टिव ट्यूब जो होती है वो कंप्लीट होती है। इसको भी हम समझ लें यहाँ पर कि जो प्लेटाहेल्मिन्थीस थे उनमें जो एलिमेंट्री कैनाल थी उसमें सिर्फ माउथ ओपनिंग थी, एनस नहीं था। इसलिए हमने वहाँ कहा था कि डाइजेस्टिव ट्यूब या एलिमेंट्री कैनाल जो होती है वो इनकम्प्लीट होती है। लेकिन यहाँ पे माउथ एंटीरियर एंड पर और एनस पोस्टीरियर एंड की तरफ पाया जाता है, इसलिए हम इसे कहते हैं कि इसके अंदर जो एलिमेंट्री कैनाल होती है वो कंप्लीट होती है। इस तरह से Aschelminthes को अगर हम फिर से डिफाइन करें तो ये सुडोसिलोमेट होते हैं, ये फ्लोवर प्लेटफॉर्म और जो हायर ग्रुप है एनिलिडा से अलग होते हैं। इनमें द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है, ये तीन जनन स्तर पाए जाते हैं यानी ट्राइप्लोब्लास्टिक होते हैं, ये अविखंडित होते हैं, ये सब के सब गोल कृमि या राउंड वॉर्म होते हैं या थ्रेड लाइक होते हैं या सूत्र जिसे हम कहते हैं सूत्र रूपी होते हैं। इनमें organ system grade of organisation होता है, that mean शरीर अंग तंत्र कोटि का संगठन पाया जाता है और डाइजेस्टिव ट्यूब जो है वो कंप्लीट होती है। ये Aschelminthes के मेन कैरेक्टर्स होते हैं। अब हम पढ़ लेते हैं इनके आगे General Features के बारे में पढ़ लेते हैं। सॉरी, ये सब के सब या तो एक्वेटिक होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं या परजीवी होते हैं, यानी जलवासी होते हैं या स्थलीय होते हैं, या ज़्यादातर जो है वो ये कैसे होते हैं, परजीवी होते हैं, यानी ये अपने जीवन जो है वो किसी दूसरे एनिमल में पूरा करते हैं। अब जो फ्री लिविंग होते हैं वो मराइन भी होते हैं, फ्रेश वाटर भी होते हैं और टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, यानी सॉरी।
यानी जो फ्री लिविंग होते हैं वो समुद्री भी होते हैं, अलवणीय जल में भी पाए जाते हैं और स्थलीय भी होते हैं। इनमें जो अस्त, अस्थ, जो स्थलीय स्पीशीज़ होती है जो ज़मीन पर रहती है वो थिन, इनके चारों तरफ एक थिन जो फिल्म पाई जाती है पानी की और सराउंडिंग सॉइल पार्टिकल के चारों तरफ जो पाए जाते हैं ये आ, उसमें पाए जाते हैं। जो पैरासाइट्स होते हैं वो प्लांट और एनिमल दोनों को अटैक करते हैं और दोनों इनके होस्ट होते हैं। फ्री लिविंग स्पीशीज जितनी भी होती है, जो स्वतंत्र जीवी होती है, वो माइक्रोस्कोपिक होती है और परजीवी जो होती है वो हमेशा लंबी होती है। तो इस तरह से ये इनका जो आवास की हम बात करते हैं तो ये जलीय भी होते हैं, फ्री लिविंग भी होते हैं और परजीवी भी होते हैं। और जो परजी जो स्थलीय होते हैं वो जो सॉइल पार्टिकल के चारों तरफ जो एक थिन पानी की फिल्म पाई जाती है वहाँ पाए जाते हैं। और परजीवी जो होते हैं वो प्लांट और एनिमल दोनों में परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। और जो फ्री लिविंग होती है वो हमेशा माइक्रोस्कोपिक होती है, माइन्यूट होती है, और जो परजीवी होती है वो हमेशा लॉन्ग होती है, थ्रेड लाइक होती है, राउंड वॉर्म्स होते हैं। <coughs> सॉरी, जैसा हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, ये द्विपार्श्व सममिति इनमें पाई जाती है और ये अविखंडित होते हैं। ये दोनों सिरों पर ये नुकीले होते हैं, एंटीरियर एंड भी नुकीला होता है और इसका पोस्टीरियर एंड भी नुकीला होता है। इनकी बॉडी जो होती है वो स्लेंडर होती है, वर्मीफॉर्म होती है और ज़्यादातर ये वॉर्म लाइक होते हैं या फ्लैट होते हैं या राउंड स्ट्रक्चर में पाए जाते हैं। ये इनमें तीन जनन स्तर पाया जाता है और ये सूडोसिलोमेट होता है, जैसा हम पिछली स्लाइड में डिस्कस कर चुके हैं कि इनमें जो कूट देह गुहा पाई जाती है ये तीन जनन स्तर होते हैं और इनके अंदर शरीर का जो संगठन है वो पाया जाता है, अंग तंत्र कोटि का संगठन पाया जाता है। यानी यहाँ पे अंग बन गए और तंत्र बन गए। अंग किससे बने? आ, एक टिश्यू के ऊतक के समूह को हम अंग कहते हैं और अंग का समूह जो एक कार्य को पूरा करता है उसे हम कहते हैं सिस्टम। इनकी जो बॉडी वॉल होती है, जो शरीर की भित्ति होती है, वो मोटी होती है और प्रतिरोधी क्यूटिकल होती है। क्योंकि ये परजीवी होते हैं इसलिए इनकी क्यूटिकल जो होती है वो प्रतिरोधी होती है और ये कोशिकीय होती है और बहुकेंद्रकीय एपिडर्मिस और राइट ना, तो थिक क्यूटिकल पाई जाती है और क्यूटिकल जो होती है वो कैसी होती है, बहुकेंद्रकीय होती है। That means इसमें एक कंटिन्यूस लेयर होती है साइटोप्लाज्म की और इसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं।
इनमें लोकोमोटरी सीलिया जो है वो एब्सेंट होती है और सिर्फ रोटीफर्स में एंटीरियर सीलिया प्रेजेंट होती है। अदरवाइज क्योंकि ये ज़्यादातर परजीवी होते हैं तो इन्हें चलन अंग की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए ज़्यादातर में सीलिया या ऐसा कोई अंग जो है वो एब्सेंट होता है। इनमें मसल्स पाई जाती हैं और मसल्स जो है वो लॉन्गिट्यूडनल फाइबर्स में अनुदैर्ध्य पेशी रेशे होते हैं और ये सिर्फ चार वलय पाए जाते हैं, चार रिंग फॉर्म में पाए जाते हैं। और कौन से होते हैं? सिर्फ और सिर्फ लॉन्गिट्यूडनल होते हैं या अनुदैर्ध्य पाए जाते हैं। इनकी जो बॉडी कैविटी होती है, जो देह गुहा होती है, वो आभासी देह गुहा होती है। क्यों? क्योंकि ये दोनों तरफ से मेसोडर्म से आस्तरित नहीं होती है। अब जो इस बॉडी कैविटी के अंदर जो फ्लूइड भरा रहता है, जो द्रव भरा रहता है, वो इसके हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन की तरह फंक्शन करता है। क्योंकि इनमें कोई सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता है, इसलिए ये बॉडी में सर्कुलेशन के अंदर हेल्प करता है, परिसंचरण के अंदर मदद करता है। डाइजेस्टिव कैनाल जो है वो कंप्लीट होती है, एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती है, that means mouth भी बन गया और एनस भी होता है। और एलिमेंट्री कैनाल जो है वो सीधी होती है, स्ट्रेट होती है। फेरिंग्स जो है वो इसका मस्कुलर होता है क्योंकि फूड जो है वो एब्जॉर्ब करना होता है इसके लिए और बहुत स्पेशलाइज्ड होता है। रेस्पिरेटरी ऑर्गन एब्सेंट होता है क्योंकि ये ज़्यादातर परजीवी होते हैं और वहाँ पे ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं होती है, और जहाँ ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है ये सीधे डिफ्यूजन के थ्रू बॉडी सरफेस से ऑक्सीजन एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इनमें परिसंचरण तंत्र नहीं पाया जाता है और इसका काम जो है, जो सूडोसिलोम में जो हाइड्रोस्केलेटन पाया जाता है वो इसकी मदद करता है। इसमें उत्सर्जन तंत्र जो है वो एच शेप्ड कैनाल्स पाई जाती है, जिसे हम कहते हैं ग्रंथि अंग या नाल या <clears throat> पाई जाती है। जो प्लेटाहेल्मिन्थीस में ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती थी वो यहाँ नहीं पाई जाती है। और कुछ में प्रोटोनेफ्रीडिया पाए जाते हैं जो कि ओस्मो रेगुलेशन या में मदद करते हैं। अब यहाँ पे क्लोएका प्रेजेंट होता है। क्लोएका क्या होता है? एक कॉमन ओपनिंग होती है जो डाइजेस्टिव सिस्टम, एक्सक्रीटरी सिस्टम और रिप्रोडक्टिव सिस्टम की कॉमन ओपनिंग होती है बाहर की तरफ, उसे हम बोलते हैं क्लोएका। तो यहाँ पे ओपनिंग जो है, एक्सटीरियर ओपनिंग जो है वो क्लोएका प्रेजेंट होती है। नर्वस सिस्टम जो है इसका बहुत सिंपल होता है और एक वलय पाया जाता है, आंत्रोपरितंत्रिका वलय पाया जाता है, जिसे हम बोलते हैं सर्क्यूमेंट्रिक नर्व रिंग पाई जाती है, एंटीरियर एंड पर पाई जाती है और इसमें पोस्टीरियर की साइड पर लॉन्गिट्यूडनल नर्व्स पाई जाती है।
जो आगे से पीछे की तरफ फैली हुई रहती है। सेंस ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। जो संवेदी अंग होते हैं उनका विकास हालाँकि कम होता है, लेकिन जो इसका माउथ होता है और जो सकर्स प्रेजेंट होते हैं उन सकर्स के ऊपर पेट्स होते हैं, पेपिलिया होती है, ब्रिस्टल्स होते हैं और जो फ्री लिविंग है उनमें आई स्पॉट्स भी प्रेजेंट होते हैं। इस तरह से संवेदी अंग जो है इनका विकास कम होता है, लेकिन शरीर के दोनों सिरों पर इनमें पेपिलियाई प्रेजेंट होती है। ये ज़्यादातर जो है वो डायसियस होते हैं, यानी कि एक लिंगाश्रयी होते हैं, यानी सेक्स जो है वो अलग-अलग होते हैं, मेल अलग होता है और फीमेल अलग होता है, और मेल और फीमेल अलग होते हैं तो इन्हें हम बाहर से देखने पर पहचान सकते हैं, इसलिए हम इसे कहते हैं कि इनमें लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। ज़्यादातर में फीमेल जो है वो बड़ी होती है और मेल जो है वो छोटा होता है। इनमें जनन अंग, गोनेड्स, डग्स जो भी है सिंगल और डबल दोनों होती है, या तो एक होगी या दो होती है। इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। इनमें फर्टिलाइजेशन जो है वो इंटरनल होता है, यानी आंतरिक निषेचन होता है। डेवलपमेंट ज़्यादातर प्रत्यक्ष होता है और कभी-कभी जो है वो अप्रत्यक्ष भी होता है। एग्स जो है उनमें शेल पाई जाती है, काइटिनियस शेल पाई जाती है। इनका जो विदलन होता है वो डिटरमाइंड होता है और स्पाइरल होता है। इनकी लाइफ साइकिल सिंपल होती है और कॉम्प्लिकेटेड भी होती है, विद स्पेशल कोई लार्वा जो है वो इसके अंदर नहीं पाया जाता है। एंड आज तो इस तरह से एस्केहेलमिन्थीस जो है वो सूडोसिलोमेट ग्रुप का एक बड़ा एनिमल फाइलम होता है। ये ट्राइप्लोब्लास्टिक होते हैं। ये organ system grade of organisation होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होता है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं और ये बाहर से देखने पर पहचाने जा सकते हैं। फीमेल हमेशा बड़ी होती है और मेल हमेशा छोटा होता है। आज के लिए इतना ही। Thank you.